आज हम बनाएंगे बहुत ही मसालेदार एकदम चटपटे जीरा आलू। बहुत ही कॉमन और सिंपल रेसिपी है, लेकिन खाने में इसका कोई जवाब नहीं। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Shyam Rasoi में। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। मसालेदार जीरा आलू बनाने के लिए मैंने यहाँ लगभग 11 से 12 medium size के उबले हुए आलू लिए हैं। आलू को हमने एक घंटे पहले ही उबाल लिया था। छोटे-छोटे टुकड़ों में आलू को काट लेंगे। जब भी आप जीरा आलू बनाएं तो घंटे भर पहले उबाल कर रख दीजिएगा आलू को। अब हम एक कढ़ाई में तीन से चार टेबलस्पून तेल डालेंगे। यहाँ हमने एक बड़ा चम्मच भर के जीरा लिया है। जीरे को पहले लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करेंगे। इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए। अब हम इसमें वन फोर्थ छोटा चम्मच हींग डालेंगे। हींग का फ्लेवर जीरा आलू में बहुत ही अच्छा आता है। और साथ ही इसमें वन फोर्थ चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। तेल में हल्दी पाउडर डालने से सब्जी में बहुत अच्छा कलर आता है। अब हम ये उबले हुए आलू डाल देते हैं और आलू को हम दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पर फ्राई करेंगे। इससे आलू पर एक अच्छी सी कोटिंग आ जाएगी। इस सब्जी को अलग-अलग तरीके से घर-घर में बनाया जाता है, बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। हमने आलू को दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लिया है। अब हमने यहाँ दो हरी मिर्च ली है, ये कम तीखी वाली है, इसके लिए मैंने दो ली है। मिर्च आप अपनी पसंद के अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हो या इसे स्किप भी कर सकते हो। एक मिनट और भून लिया है मिर्ची डालने के बाद। अब हम इसमें मसाले डालेंगे। मसालों में हमने यहाँ एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च ली है जो कम तीखी होती है। एक चम्मच धनिया पाउडर लिया है, आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच आमचूर का पाउडर लिया है। साथ ही हमने आधा चम्मच गरम मसाला और स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। आधा चम्मच के करीब मैंने नमक लिया है। सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। इस टाइम पर गैस का फ्लेम लो रखिएगा। मसालों को हमने मिक्स कर दिया है और अब हम सब्जी को खुले में तीन से चार मिनट के लिए और पकाएंगे और बीच-बीच में हमें इसे चला देना है। बीच में चला देने से जो मसाला है वो तले में नहीं लगेगा।
हमने आलूओं को मसाला डालने के बाद तीन से चार मिनट और पका लिया है। अब हम इस पर बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे। हरे धनिया की खुशबू इसमें बहुत अच्छी आती है। आप चाहें तो कसूरी मेथी भी डाल सकते हो। तो ये लीजिए हमारी गर्मा गर्म मसालेदार जीरा आलू तैयार है, जिसे आप दाल चावल के साथ सर्व कर सकते हो, टिफ़िन में, सफ़र में ले जा सकते हो, बहुत टेस्टी लगती है। तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके।